दोस्तों, आप में से जितने भी पुराने सब्सक्राइबर हैं उनको बहुत अच्छे तरीके से मालूम होगा कि दिसंबर के एंड में 2019 की बात कर रहा हूं, हमने जान लिया था कि कोविड नाइन्टीन शुरू हो चुका है चाइना के अंदर और पहला केस वुहान के अंदर मिला था और उसके बाद में एक महिला जापान चली गई थी ट्रैवल होती हुई, तो जापान के अंदर दूसरा और एक थाईलैंड के अंदर, तो तीन केसेस कुछ इस तरीके के सामने आ गए थे। और उसके बाद में हमने उम्मीद भी नहीं करी थी कि ये इंडिया तक आ जाएगा, लेकिन हुआ, पूरी दुनिया को हुआ कोविड नाइन्टीन। अब इसके बाद में चाइना का एक नया वेरिएंट सामने आ रहा है बर्ड फ्लू का, जिसका नाम है एच टेन एन थ्री, जो कि अट्ठाईस अप्रैल को एक इकतालीस साल के बंदे को हुआ था, जिसको ठीक होने में ऑलमोस्ट एक महीना लग गया। तो मई अट्ठाईस को उसको डिस्चार्ज कर दिया गया है, वो बिल्कुल अब ठीक हो चुका है। और उसके बाद में ये रिपोर्ट सामने आई है कि भैया जेनजिंग नाम के प्रोविंस के अंदर एक बंदे को फीवर हुआ और कुछ और सिम्टम्स हुए, उनको लगा कोविड नाइन्टीन है, लेकिन इसके बाद में पता लगा कि भैया ये इन्फ्लुएंजा वायरस है जो कि बर्ड फ्लू से आया है। और उसके बाद में इसका ट्रीटमेंट शुरू हुआ और वहाँ पर इस तरीके के कई और वेरिएंट मौजूद है, चाहे एच फाइव एन एट हो, एच सेवन एन नाइन हो, एच टेन एन थ्री हो, तो वहाँ पर ये सारी चीज़ें नॉर्मल है। वहाँ पर बर्ड फ्लू के कई सारे वेरिएंट मौजूद हैं, जिसमें से कुछ डेंजरस भी हैं, जिन्होंने दो हज़ार सोलह से दो हज़ार सत्रह के बीच में तीन सौ लोगों की भी जान ले ली थी। दोस्तों, iPhone 12 की MagSafe टेक्नोलॉजी का अगर यूज़ किसी ने किया है बढ़िया तरीके से, तो वो बर्लिन के रहने वाले फेडरिक ने किया। दरअसल वहां पर वो नहर के आसपास में ही थे, ज़्यादा गहरी नहर नहीं थी, सिर्फ तीन फुट गहरे पानी की नहर ही थी, और इनका iPhone 12 रात के अंधेरे में उसमें जाके गिर गया। और उसके बाद में इनको बड़ी मुश्किल हुई क्योंकि पानी थोड़ा मड्डी था, यानी कि मतलब इतना ज़्यादा साफ पानी नहीं था कि इसको वो देख सके। तो इन्होंने क्या किया कि भैया MagSafe टेक्नोलॉजी तो इसके अंदर है, तो यानी कि मैग्नेट इसके अंदर है, तो इन्होंने लोहे के टुकड़े को एक रस्सी से बांधा और उसके बाद में नहर में इधर से उधर घूमने लग गए, जहां पे भी इनका iPhone 12 गिरा था। और उसी टाइम अचानक से iPhone 12 कनेक्ट हो गया इनके उस लोहे के टुकड़े से, क्योंकि उसके अंदर मैग्नेट थी और इनको मिल गया इनका iPhone 12। तो MagSafe टेक्नोलॉजी का असली यूज़ तो यहाँ किया इन्होंने। दोस्तों, आप सभी को बड़े अच्छे तरीके से मालूम है कि Social मीडिया के ऊपर खुद को वायरल करने के लिए लोग कुछ डेंजरस स्टंट भी कर देते हैं, जिसकी वजह से उनकी जान भी चली जाती है। और यहीं पर पाकिस्तान की झीलम रिवर के अंदर एक 25 साल का शेख अली नाम का बंदा था, जो कि टिकटॉक की वीडियो बना रहा था, जहां पर उन्होंने नदी में जंप लगाई अपने दोस्तों के साथ। अब उनका जो दोस्त था उसको तो तैरना आता था, लेकिन इनको तैरना नहीं आता था और पता नहीं क्यों इन्होंने जंप लगाई, जिसके बाद में ये डूबते चले गए और इनका दोस्त निकल गया। मे बी कुछ डील ऐसी हुई होगी कि दोस्त बचा लेगा तेरे को, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, वो अपने आप निकल गया, लेकिन ये डूब गया। दोस्तों, आपको बड़े अच्छे तरीके से याद होगा कि कुछ टाइम पहले शाओमी ने अपना वायरलेस चार्जर दिखाया था और यहीं पर अब उन्होंने शाओमी की हाइपर चार्ज टेक्नोलॉजी भी दिखा दी है, जिसने कुछ रिकॉर्ड सेट कर दिए हैं। पूरा का पूरा फोन इन्होंने चार हज़ार एम एच बैटरी का जो था एम इलेवन प्रो उसको आठ मिनट में चार्ज करके दिखा दिया और यहीं पर वायरलेस टेक्नोलॉजी का भी यूज़ करते हुए पंद्रह मिनट में चार्ज करके दिखा दिया। यहाँ पर 200 वॉट का फास्ट चार्जर का यूज़ किया गया था जो कि वायर्ड था, जो कि 50 परसेंट तीन मिनट तेईस सेकंड में चार्ज कर गया फ़ोन को और पूरी तरीके से आठ मिनट में चार्ज कर गया। और यहीं पर 120 वॉट का वायरलेस चार्जर का भी यूज़ करके देखा जो सात मिनट में आधा चार्ज कर पाया फ़ोन को और उसके बाद में पंद्रह मिनट में पूरा चार्ज कर गया। तो एक अच्छी खासी स्पीड है जो कि चार्जिंग के एक्सपीरियंस को बिल्कुल ही नेक्स्ट लेवल पे ले जाएगी। मतलब कहीं जल्दी जाना हो, फटाक से चार्जर लगाया और फिर से चार्ज हो गया फोन। दोस्तों प्लेस्टेशन 5 और एक्सबॉक्स सीरीज एक्स और एस के अंदर R D N A two G P U का यूज किया गया था जो कि ए एम डी का आर्किटेक्चर है। और यहीं पर ए एम डी ने कंफर्म किया है कि वो टेस्ला को भी अब यही चीज दे रहा है, जहां पर मॉडल एस के अंदर इसका यूज किया जाएगा और एक्स के अंदर यूज किया जाएगा। क्यों किया जाएगा? क्योंकि भैया उसके फ्रंट में एक सत्रह इंच का डिस्प्ले लगाया गया है जो कि मे बी अब कंसोल की तरह भी एक्ट करने लगेगा। इसके बाद में जहां पर ड्राइवर अगर गाड़ी नहीं चला रहा है तो वो शायद गेम वेम को भी इंजॉय कर सकता है। और यहीं पर क्योंकि एक डिस्प्ले बैक में भी हो सकता है जहां पर बच्चे बच्चे या फिर जो भी पीछे की सीट पे बैठा है वो भी शायद गेमिंग वेमिंग को एंजॉय कर सकता है कार के ही अंदर। वहीं पर दोस्तों अगर हम कार की बात कर ही रहे हैं तो मैं आपको बता देता हूँ रिनोल्ट ट्राइम्बर का ग्लोबल एनसीपीए क्रैश टेस्ट के अंदर चार स्टार की रेटिंग मिल चुकी है, जहां पर ये कॉम्पैक्ट सेवन सीटर शायद इसकी वजह से ही ग्रो कर जाए काफ़ी अच्छा, क्योंकि ये पाँच छः लाख रुपए की गाड़ी है और इसके अंदर सात सीट मिल जाती है बैठने को लिए, मतलब कि फुल फैमिली इसके अंदर बैठ सकते हो और ऊपर से चार स्टार, तो ये एक कमाल की बात हो जाती है इस गाड़ी के लिए। दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए कि इस दुनिया के अंदर कौन सी ऐसी कंट्री है जिसकी पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा है, तो आप सभी की जुबान पे बड़े आसानी से नाम आ जाएगा चाइना का, जहां पर आज के वक्त में 1.408 बिलियन की पॉपुलेशन है। लेकिन यहां पर अगर आपको बताऊं इंडिया की पॉपुलेशन तो वो है 1.391 बिलियन पॉपुलेशन, तो हम चाइना से थोड़ा सा ही कम है। और इसी के साथ साथ चाइना की जो बर्थ रेट है वो दरअसल धीरे हो चुकी है। वहाँ पर 2020 की बात की जाए तो वहाँ की पॉपुलेशन 1.411 थी, मतलब कि वो कम हो गई है अब। तो यहाँ पर उन्होंने अब अपनी जो चाइल्ड पॉलिसी चल रही थी 1980 में इन्होंने वन चाइल्ड पॉलिसी ले आई थी क्योंकि इनका बर्थ रेट काफ़ी ज़्यादा हो चुका था। 2013 में फिर क्योंकि इन्होंने देखा कि भैया स्लो हो चुका है बर्थ रेट, तो यहाँ पर इन्होंने दो चाइल्ड की पॉलिसी ले आई। और इसके बाद में अब देखा कि और ज़्यादा धीरे हो चुका है तो इन्होंने 2021 में थ्री चाइल्ड पॉलिसी ले आई है कि मतलब एक कपल तीन बच्चे वहाँ पे कर सकता है। तो यहाँ पर इन्होंने अनलीश कर दिया अपनी पॉपुलेशन को कि ये दो टू चाइल्ड पॉलिसी है उसको हटा रहे हैं, यहाँ पे तीन ला रहे हैं। सो, फिलहाल के लिए दोस्तों इस वीडियो के अंदर इतनी अपडेट्स थी। अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर जरूर करना और इसी तरीके की और भी वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। और सब्सक्राइब किया है तो बेल का आइकॉन जरूर दबाना, वरना आपको मालूम नहीं चलेगा मैंने वीडियो डाली भी है।